पूरा मामला यहा है कि नर्सिंग पूजले के गराम पंचाइद बरमान की जहां पर पूलिस ने चोरी किया कुलासा 20,000 रुपे की नगत रासी गटना को अंजाम दिए पुलिस पूरी तरह इस चोर को पकड़ने में जुट गई थी, पुलिस ने आसपास लोगों से पूस्ताज की तथा उस छेतर में लगे CCTV कैमरे को खंगाला जिसमें नामदे बस्ताला में एक चोर चोरी करते हुए CCTV कैमरे में कैद हो गया, पुलिस ने उस चोर की सिनास की और स जेल भेजा है, आपको चानकारी में बताते हैं कि जो आरोपी गरबतार हुआ है, उसके पहले सही थाने में आपरादिक मामने दर्ज हैं, CCTV कैमरे में कैद होई चोरी की बारदात, पुलिस ने बीस जार रुपे की चोरी कर किया, खुलासा, पुलिस ने आरोपी गरबतार कर जेल भेजा, जी आप देखते रहे हैं, तिनी जी बड़ी कमर में लगी है, बारमान चोकी के अंदर गजाप और पुलिस ने पीस जार रुपे की चोरी करने वाले आरोपियों गरबतार किया है, और ये चोर CCTV की कैमरे की निगरानी मागे थे, जिसके चलते इन आरोपियों क कि अच्छी को सिनाक्त कर, पुलिस ने गरबतार कर जेल भेजा, जिसमें चोरी के एक मामला समयाया था, इसमें क्या मामला था इसको नामदे बस्तरा लाइते, राजन नामदे दवारा रपोर दश कराया है कि उसको रात में उसकी दुकान का ड्राज तोड़कर, किसी तोड बीस हजार लोगे चोरी हो गए हैं, तदा उसने संदे बर्मान का आकास के उपर किया था, जो बिल्गत अपराद कायं कर उसकी इतलाज पता साजी की गई, जो आरोपी आकास मिला, जिससे पूस्ताज करने पर उसने घटना-घड़त करना कबूल किया, जिससे चोरी करने के दौरन खोली गेट राज केंची तदा पंदरह जार रोपया जग्त किया गया है, और उपी को गिरफदार करने मनने नियाले रेमान पर भेज़े जा रहा है, जिससे सुनने में आ रहा है कि सीसी कैमरे लगे हुए थी, जिसमें इसका पूटे जा है, हाँ, सीसी कैमरे लगा जो वसी के आधार पर उसका तलास कि गिए थी